Hello friends, 90 word per minute editorial dictation start होगी फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। भारत में कोरोना वायरस की घातक तेज लहर जिस तेज़ी से उभरी थी, उतनी ही तेज़ी से उतार पर है। देश के बहुत बड़े हिस्से, खासकर गांवों में टेस्टिंग न होने के कारण प्रभावित लोगों की सरकारी संख्या वास्तविक संख्या से बहुत कम है। इसलिए महामारीविद मानते हैं कि कोविड नाइन्टीन से मौतों के मामले में भारत अमेरिका और ब्राज़ील से बहुत आगे है। फिर भी गलत ही सही, सरकारी आंकड़े अब उम्मीद जगाते हैं। देश के कुछ भागों में जहां गिनती विश्वसनीय है, वहां गिरावट का साफ ट्रेंड दिख रहा है। इधर वायरस पर नियंत्रण के प्रमुख साधन वैक्सीनेशन की धीमी गति से जनता निराश है। शुरुआती तेजी के बाद वैक्सीन अभियान लड़खड़ा गया है। अनुमान है इस रफ्तार से साल के अंत तक पैंतीस प्रतिशत लोगों को ही वैक्सीन लग पाएगी। राष्ट्रीय पॉजिटिविटी दर चौबीस प्रतिशत से घटकर दस प्रतिशत से कम है। प्रमुख शहरों में ऑक्सीजन के लिए मची भागदौड़ खत्म हो चुकी है। एक ओर बीमारी की दहशत कम हो रही है, वहीं संकट अभी खत्म नहीं हुआ है। दूसरी लहर की शुरुआत पश्चिमी हिस्से से हुई थी और पूर्व में इसकी बढ़त जारी है। चेन्नई में संक्रमण पीक पर पहुंच रहा है। दिल्ली के एक बड़े अस्पताल के सर्जन अम्बरीश सात्विक कहते हैं, हम आशावादी नहीं हो सकते हैं। संक्रमण शहरों से गांव की ओर बढ़ रहा है, लिहाजा यह कुछ समय चलेगा। दूसरी लहर ने घातक प्रभाव छोड़ा है। अगर सरकार का बहुप्रचारित वैक्सीन अभियान सफल रहता तो त्रासदी की भयावहता से हताश जनता के जख्मों पर मरहम लग सकता था। इसकी बजाय अभियान बुरी तरह नाकाम रहा है। संक्रमण में उछाल के बीच वैक्सीन लगवाने वाले लोगों की संख्या कम रही। सरकार पर्याप्त वैक्सीन हासिल करने और सही तरीके से योजना बनाने में विफल रही है। इस वजह से वैक्सीनेशन 45 लाख प्रतिदिन से घटकर 15 लाख पर आ गया है। पहली डोज लगवाने वाले लाखों लोगों को दूसरी डोज का इंतज़ार है। लगभग उनबे प्रतिशत भारतीयों को एक भी डोज नहीं लगी है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का अनुमान है कि इस साल के अंत तक 35 प्रतिशत से कम वयस्कों को एक डोज लग पाएगी। सरकार ने अधिक वैक्सीन हासिल करने के अपने निश्चय को स्वयं गलत ठहराया है। फाइजर, बायोएनटेक और मॉडर्ना जैसी विदेशी वैक्सीनों को अब तक हरी झंडी नहीं मिली है। वैक्सीनेशन के कारण शहरों में मौजूदा लहर का प्रकोप कम हो हुआ होगा, लेकिन वायरस की प्राकृतिक प्रवृत्ति के अलावा संक्रमण कम होने का मुख्य कारण सख्त स्थानीय लॉकडाउन है। भारत की पहले से कमज़ोर अर्थव्यवस्था को और अधिक नुकसान से बचाने के लिए मोदी सरकार ने इन उपायों को जितना संभव हो सका टालने का प्रयास किया है। फिर भी बड़े कर्फ्यू और पुलिस की सख्ती ने अधिकतर जानें बचाई है। स्टॉप।